Hello dear students, welcome back to my study Delhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग पढ़ने और समझने वाले हैं कार्यपत्रक 43 यानी कि वर्कशीट नंबर 43 को, जो class 6 के सामाजिक विज्ञान के बच्चों के लिए दिनांक 22 दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है और जिसका उप विषय है बुद्ध की कहानी। तो आज हम लोग महात्मा बुद्ध के बारे में पढ़ेंगे कि उनकी कहानी क्या है। तो आइए शुरू करते हैं। भावना आज एक आज जो है पहली बार अपने माता-पिता के साथ सारनाथ देखने के लिए उत्तर प्रदेश आई है। सारनाथ आपके जो बनारसी पड़ता है, बनारस जिसको बोलते हैं, उसके पास में ही स्थित है और जो कि उत्तर प्रदेश में है। सारनाथ में भावना के माता-पिता उसे सारनाथ स्तूप दिखाने ले गए। सारनाथ में सारनाथ स्तूप है, ये जो आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है यही है सारनाथ स्तूप। भावना इमारत को देखकर बड़ी उत्सुक थी। उसने अपनी माँ से इमारत के बारे में बताने के लिए कहा। भावना ने जब इमारत को देखा यानी कि जब स्तूप को देखा तो उसे बहुत अच्छा लगा और अपनी माँ से उस स्तूप के बारे में जानने की जिज्ञासा की, यानी कहा कि मम्मी आप बताओ। उसकी माँ ने बताया कि इस इमारत को स्तूप के नाम से जाना जाता है। यहीं पर बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। जो सारनाथ है, महात्मा बुद्ध के द्वारा सबसे पहले उपदेश सारनाथ से दिया गया था, उसकी मम्मी ने बताया। इस घटना की स्मृति में, स्मृति मतलब याद में, यहाँ स्तूप का निर्माण किया गया। मतलब कि लोगों के मन में हमेशा से ये याद हो जाए, एक यादगार पल हो जाए, इसी को याद रखने के लिए उस स्थान पर जहाँ पर सबसे पहले महात्मा बुद्ध ने उपदेश दिया था, वहाँ पे इस स्तूप का निर्माण किया गया, जिससे कि लोग जाने। भावना ने अपनी माँ को बुद्ध के बारे में बताने के लिए कहा। भावना की माँ ने बताया, बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। अगर आपसे बच्चों पूछा जाता है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे, तो आपको बताना है महात्मा बुद्ध। तो उसकी मम्मी ने बताया कि बुद्ध जो थे वे बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। बुद्ध क्षत्रिय थे तथा शाक्य नामक एक छोटे से गढ़ से संबंधित थे। बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता है और इनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था।
जो महात्मा बुद्ध थे ये बौद्ध धर्म के संस्थापक थे और ये एक क्षत्रिय थे, ठीक है। और ये इनका जो जन्म हुआ था एक शाक्य नामक छोटे से गढ़ में हुआ था और इनका जो बचपन का नाम था वो था सिद्धार्थ और लोग इनको गौतम के नाम से भी जानते हैं। और इनका जन्म जो है 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। आगे देखते हैं, आपकी स्क्रीन पे <coughs> महात्मा बुद्ध का चित्र दिखाई दे रहा है। ज्ञान की खोज में उन्होंने घर से सुखों को छोड़ दिया। ज्ञान की खोज में उन्होंने क्या किया कि घर के जो भी सुख थे, सुविधाएं थी, उसको छोड़ दिया और अनेक वर्षों यानी कि कई वर्षों तक वे भ्रमण करते रहे, अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। अंततः ज्ञान की प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया। इसके लिए उन्होंने बोध गया, जो बोध गया है वो बिहार में है, में एक पीपल के पेड़ के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। अंततः उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। इसके बाद से वे बुद्ध के नाम से जाने गए। यहाँ से वे वाराणसी के निकट सारनाथ गए, जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। कुशीनारा में मृत्यु से पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। देखिए, आज की कहानी में हम लोगों ने बुद्ध के विषय में जाना कि बुद्ध जो थे वे बौद्ध धर्म के संस्थापक थे और उनके जो जन्म हुआ था वो आज से लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था और उनका बचपन का नाम जो था वो सिद्धार्थ था। लोग उनको गौतम के नाम से भी जानते हैं। और उन्होंने क्या किया कि ज्ञान की खोज में अपना, क्योंकि एक राजकुमार थे और इन्होंने अपना सारी सुख सुविधाएं छोड़कर ये चले गए ज्ञान की खोज में। और ज्ञान की खोज के लिए वे कई ऋषि महात्माओं के पास गए और अंत में उन्होंने खुद ही इसका रास्ता निकाला, सारनाथ गए और वहाँ पे एक पीपल के पेड़ के नीचे बैठकर कई दिनों तक तपस्या की और अंततः उन्हें क्या मिला, ज्ञान की खोज हो गई और ज्ञान मिल गया। और फिर उन्होंने जो है, देखिए इनको जो ज्ञान मिला वो बिहार में पड़ता है बोध गया, वहीं पीपल के पेड़ के नीचे ये बैठे और वहाँ पे इनको तपस्या की और इनको जो है ज्ञान मिला। और पहला उपदेश ज्ञान मिलने के बाद जो पहला उपदेश इन्होंने दिया था वो सारनाथ में दिया था, जो कि बनारस के पास जो है उत्तर प्रदेश में ही स्थित है। और इनकी मृत्यु जो है वो कुशीनारा, जिसको हम लोग कुशीनगर के नाम से जानते हैं, वहाँ पर हो गई।
तो आज की वर्कशीट में बेटा एक प्रश्न दिया गया है, बुद्ध के जीवन के बारे में एक संक्षिप्त नोट लिखिए। तो इसका आंसर आप ऐसे लिख लेंगे। बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। बुद्ध क्षत्रिय थे। बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। ज्ञान की प्राप्ति के लिए उन्होंने बोध गया बिहार में एक पीपल के पेड़ के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। अंततः उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। इसके बाद से वे बुद्ध के नाम से जाने गए। यहाँ से वे वाराणसी के निकट सारनाथ गए, जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। कुशीनारा में मृत्यु से पहले का शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत सारनाथ स्तूप किया। मतलब सारनाथ में क्या किया, लोगों को उपदेश दिया। तो इस तरीके से आज की ये वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है। I hope video आपको अच्छा लगा हो। तो बच्चों इसे लाइक करें, कोई कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में दें और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.